नमस्कार किसान भाइयों, Real Farmer Education चैनल में स्वागत है। मैं विकास गौड़। तो किसान भाइयों, आजकल आप एक नई चीज़ आप देख पा रहे हो मंडियों में कि गाड़ियों का कम ज़्यादा तो हो रहा है, लेकिन रेट का कुछ नहीं हो रहा है। मतलब अगर 50 गाड़ियाँ तो उसमें से कभी 40 हो जाती हैं, कभी 45 हो जाती हैं, लेकिन रेट वही रहता है। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है? तो इसका सीधा सीधा सिद्धांत है कि आलू की जो डिमांड है वो बिल्कुल भी नहीं है। अगर डिमांड होती है तो वो गाड़ियों की अप डाउन होने पर कुछ ना कुछ हलचल करना शुरू कर देती है, लेकिन यहाँ ऐसा कुछ देखने को ही नहीं मिल रहा है क्योंकि इस समय डिमांड नहीं है। चाहे आप कुछ भी कर लो, जब आलू की डिमांड नहीं होगी तो आप चाहे गाड़ी कम पहुंचाओ या ज़्यादा पहुंचाओ, आलू पर विशेष कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। ठीक है, अब इस कंडीशन को देखते हुए हमें तो बस यही लग रहा है कि, और हम अपने किसान भाइयों से कहते भी हैं कि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आलू 2023 में ही आपको धीरे धीरे निकालना चाहिए, 2024 भी आएगी तब भी आपको धीरे धीरे ही आलू निकालना है। 2022 में भी जिन लोगों ने स्टेप बाय स्टेप आलू बेचा है उन लोगों को ही फायदा है, आप इस चीज़ को जानते हो। ठीक है, आपने सात सौ रुपये का, छः सौ रुपये का और बारह तेरह सौ रुपये तक का भी रेट लिया है 2022 में, और फिर कुछ लोग नहीं बेच पाए, फिर लोगों ने और भी आलू रख लिया पीछे तक, उनका आलू मतलब और भी सस्ता बिका है, पाँच सौ छः सौ रुपये पैकेट बिका है। ठीक है, तो उनको मिले तो हर भाव। इसी वजह से हम कहते हैं 2023 में भी यही है कि हर भाव में हमें आलू बेचना चाहिए, और वो आपको देखना है आपके पास कितने आलू है, इसे कितने भाग में डिवाइड कर सकते हो। ठीक है, और किसान भाई ये देखिए, हर साल एक नहीं होती है, हर साल अलग अलग होती है, चाहे आलू की हो या किसी भी चीज़ की हो। इस बार आलू की साल 2023 है, ये भी अलग है, शुरुआत में ही अलग हो गई थी, जो कि आलू आपका सौ रुपये पैकेट बिक रहा था, दो सौ रुपये पैकेट बिक रहा था, आज से पहले कभी बिका है? ये तो शुरुआत में ही साल अलग हो गई थी। तो इसलिए मैं कहता हूँ किसी भी साल से कंपेयर मत किया करो, हर साल को कंपेयर करने के कुछ अलग फॉर्मूले होते हैं। जैसे कि पिछली साल इस समय तक कितनी निकासी हुई थी और क्यों हुई थी, ये भी कारण जानना जरूरी होता है। तो वो एक अलग अलग बातें होती है, इसके बारे में कभी हम बात करेंगे। और किसान भाइयों, एक और नई चीज़ हम देख रहे हैं कि आजकल लोग डंप के आलू के बारे में ज़्यादा बातें कर रहे हैं। तो देखिए, लेकिन डंप के बारे में बातें तो कर रहे हैं, लेकिन तरीका उनका देखिए, वो इस तरीके से बात कर रहे हैं कि देख लीजिए किसान भाइयों, काफ़ी लोग कह रहे थे कि डंप तो पहले ही खत्म हो जाएंगी, लेकिन डंप तो देखिए मई के महीने तक डंप चल रही है। मतलब कहने का क्या है भाई, मई के महीने तक तो हमेशा डंप चलती हैं, ऐसा कोई नया थोड़ी है इस, इस बात में। ये तो दस साल पुराना इतिहास है कि मई के महीने तक ही डंप चलती हैं। मुझे कोई ऐसा बता दे कि नहीं अप्रैल में सब डंप खत्म हो जाती हो, भैया मई के महीने तक ही डंप चलती हैं। और हमारे बताने का तरीका क्या है मैं बता दूं, उस समय हम ये तरीके से बताते थे कि किसान भाइयों देखिए, अगर आप मान्य हो कि तीस मई तक, तीस मई तक जैसे डंप चलती हैं तो हो सकता है इस बार दस से पंद्रह दिन पहले तक डंप चल सकती है, या मतलब इतने टाइम तक ही चल पाएंगी। लेकिन बीच में जैसे मौसम सही हो जाता है तो वो आगे टाइम बढ़ गया। जैसे बीच में एकदम मौसम बढ़िया हो गया, लोगों का आलू एकदम अच्छा निकला, ना कोई दागी है ना कुछ है, तो उन्होंने आगे तक डंप खींच ली, बस इतना अंतर आया था। लेकिन हमने ऐसा तो कभी नहीं किया कि नहीं मई का महीना पकड़ेगा ही नहीं, उससे पहले डंप खत्म हो जाएंगी, क्योंकि भैया मई के महीने तक तो डंप चलती है, हमेशा की बात है ये। तो इस बात को काफ़ी किसान में सोच समझ के काफ़ी लोगों की जानकारी इकट्ठा कर करें, क्योंकि काफ़ी लोग इस बात को कह देते हैं, पूरी बात कोई नहीं बताता है आपको। हमारा कहने का मतलब यही है कि किसान भाई बातों पे पूरा ध्यान दिया करें, हम जो बताते हैं वो चीज़ काफ़ी ज़्यादा एनालिसिस भी करते हैं, ऐसी बात नहीं है कि ऐसी बता दिया, क्योंकि इससे किसान हमारे हैं और उनका ही नुकसान होगा और हम नहीं चाहते हमारे किसी भी किसान का नुकसान हो, तो इस वजह से हम तो बिल्कुल सही बात बताने की कोशिश करते हैं। अगर और किसान भाइयों एक नई जानकारी और मैं आपको बता दूं, हम क्या है कि ज़्यादातर तेज़ी के बारे में ही ज़्यादा सोचते हैं। कहने का मतलब अगर आलू आपका 400 है तो हम 600 के बारे में सोचेंगे या 500 के बारे में सोचेंगे, और आज अगर साढ़े पाँच सौ बिक रहा है तो हम 700 के बारे में सोचेंगे, 700 हो जाएगा तो 1000 के बारे में सोचेंगे, 1000 हो जाएगा तो हम 1500 के बारे में सोचेंगे। मतलब हम आगे आगे जैसे बढ़ते हैं वो तेज़ी के बारे में ही सोचते हैं कि ये कुछ नहीं आगे ये होने वाला है, ये कुछ नहीं आगे और ये होने वाला है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ, मैं भी इसी बात को सोचता हूँ, लेकिन मैं क्या करता हूँ, निन्यानवे परसेंट तो इस बात को सोचता हूँ कि आगे और तेज़ी, आगे और तेज़ी, लेकिन एक परसेंट नेगेटिव भी सोचता हूँ, आगे और तेज़ी तो है लेकिन क्यों है, इसके बारे में भी ज़रूर जानकारी आपको जुटानी चाहिए। और ये जो मैं बातें बता रहा हूँ इस बात को भी आप लिख लो, हमेशा काम आएगी। और इस 2023 को चारों तरफ से दबाव में डाला जा रहा है इस साल को 2023 को, तो इस वजह से आपको अलग तरीके से धीरे धीरे निकलना पड़ेगा। इस बात पर भी ज़्यादा ध्यान देने की आपको ज़रूरत है, मैं आपको खुल के बता रहा हूँ, ठीक है। देखिए आपको बहुत ज़्यादा विशेष 2023 में ध्यान देने की ज़रूरत है, अपना आलू अलर्ट से आपको बेचना है, मौके को नहीं छोड़ना, पहली बात तो ये है। अब जान लेते हैं किसान भाइयों को आलू के भाव के बारे में, क्या रहे मंडियों के भाव। आज मुंबई मंडी में सैंतालीस गाड़ी हैं और यूपी का 11 से लेकर तेरह रुपये किलो, बीआईपी है तो साढ़े तेरह रुपये किलो बिका है, इंदौर का चौदह से सोलह रुपये किलो, गुजरात का नौ से दस रुपये किलो। तो किसान भाइयों मुंबई मंडी में कल तो काफ़ी कम गाड़ी थी, चालीस से भी नीचे थी, आज सब सैंतालीस गाड़ी हैं। रेट लमसम यही है, <laughs> ठीक है, रेट में ज़्यादा अंतर नहीं है। और नासिक मंडी की बात करूँ, पंद्रह गाड़ी है, कल लगभग बीस बाईस थी, आज पंद्रह हैं, ग्यारह से लेकर ये भी साढ़े तेरह रुपये किलो है, कल भी लमसम यही रेट था। और पुणे मंडी की बात करें तो अठारह गाड़ी हैं आज यूपी की जो ग्यारह से लेकर साढ़े तेरह रुपये किलो, इंदौर का बिका पंद्रह से उन्नीस रुपये किलो। अब किसान भाइयों देखिए, पुणे हो, चेन्नई हो, बेंगलोर हो, कुछ भी हो, गाड़ी इसमें कम ज़्यादा पहुँचे, लेकिन रेट में अभी कोई अंतर नहीं आ रहा है। जल्दी ही जैसी ही डिमांड दिखेगी तो डिमांड का असर आपको अलग देखने को मिलेगा। जयपुर मंडी की बात करें, इकतालीस गाड़ी हैं जो कि आठ से लेकर दस रुपये किलो, बी I P है तो ग्यारह रुपये किलो। और बेंगलोर मंडी की बात करें, यूपी का बिका है छः सौ से आठ सौ रुपये पैकेट और कोलार का बिका है छः हज़ार पैकेट। कोलार की आवक कम हो गई है, जिससे आने वाले टाइम में किसान भाइयों को फायदे, मतलब अच्छी खबर मिलने वाली है आगरा के किसान भाइयों के लिए। कोलार का आलू कम होता दिख रहा है, छः सौ से लेकर आठ सौ रुपये यहाँ बिका है। और चेन्नई की बात करें, चेन्नई में चौदह से लेकर साढ़े सोलह रुपये किलो आज बिका है, थोड़ी हल्की सी उछाल देखने को मिला चेन्नई में। कोलार का बिका छः सौ से लेकर आठ सौ चालीस किलो की तौल में। और दिल्ली मंडी की बात करूं किसान भाइयों, दिल्ली मंडी में आज तिरानवे गाड़ी है, सैंतीस गाड़ी कल की बैलेंस है, सैंतीस सतानवे वही रेट है, पाँच सौ से लेकर पाँच सौ सत्तर अस्सी रुपये तक वीआईपी क्वालिटी का। चिप्सोना बिका है अलीगढ़ का छः सौ साढ़े छः सौ रुपये, चौरासी वाला बिका साढ़े छः सौ से लेकर सवा सात सौ रुपये, सात सौ तीस रुपये तक। और सूर्य बिका अलीगढ़ का छः सौ से सात सौ रुपये, सूर्य बिका है तुम्हारे चौरासी वाला साढ़े सात सौ से साढ़े आठ सौ रुपये और हाईब्रिड बिका है साढ़े चार सौ से पाँच सौ रुपये या पाँच सवा पाँच सौ रुपये तक बिका है दिल्ली मंडी में। अब बात करते हैं किसान भाइयों यहाँ मेट्टुपालम मंडी की। मेट्टुपालम तमिलनाडु में आगरा का आलू सात सौ से आठ सौ रुपये बिक रहा है पैंतालीस किलो की तोल में। इंदौर का बिक रहा है आठ सौ से नौ सौ रुपये, कोलार का बिक रहा है सात सौ से आठ सौ रुपये पैकेट पैंतालीस किलो की तोल में। ऊटी की बात कर लेते हैं, ऊटी का आलू बिका है यहाँ पे मेट्टुपालम में ग्यारह सौ से लेकर सोलह सौ रुपये पैकेट तक बिक रहा है यहाँ पे। ये भी किसान भाइयों, अब ऊटी की बात करें, ऊटी का आलू बिक रहा है मेट्टुपालम में ग्यारह सौ से लेकर सोलह सौ रुपये पैकेट और ये भी पैंतालीस किलो की तोल में है। ऊटी का आलू बहुत महंगा है। पानीपत की बात करें, वही रेट है, चिप्सोना बिका छः सौ से सात सौ, सैंतीस थाना बिका पाँच सौ से साढ़े पाँच सौ, पाँच सौ साठ रुपये तक और हाईब्रिड बिका साढ़े चार सौ से पाँच सौ रुपये पुखराज वीआईपी क्वालिटी का। और ये तो रहे किसान भाइयों आज के आलू के भाव। और ज़्यादातर हमारे किसान भाई अफवाह पे ध्यान ना दें और अपने आलू को धीरे धीरे वो निकाल सकते हैं ज़रूरत के अनुसार। ठीक है, आलू आपका है और आपको ही निकालना है, बेचने हम नहीं जाएंगे, आप ही उसको बेचेंगे। बस हमारा कुछ बताने का काम है और आप लोगों के पास जो जानकारी है वो कमेंट के माध्यम से बता दिया करें कि आपके कोल्ड में भी क्या चल रहा है, कैसे आलू बिक रहा है, निकासी कैसे हो रही है, आप भी जानकारी दिया करें वो भी कमेंट के माध्यम से। ठीक है किसान भाइयों, वीडियो देखने धन्यवाद। मैं विकास गौड़, नमस्कार।